दालों में फिलहाल गिरावट बनती हुई दिखाई दे रही है। दालों में खरीदारी कमजोर रहने से मूंग दाल और मसूर दाल में गिरावट बढ़ गई है। तुअर दाल के भाव मजबूत देखने को मिल रहे हैं, जबकि मूंग और मसूर में गिरावट है। प्रदेश में जोरदार बारिश और बाढ़ आने से दलहनों की फसल प्रभावित होने की आशंका है। मिली जानकारी के मुताबिक सप्ताह भर में ये स्थिति साफ हो जाएगी कि आगे भाव कैसे रहेंगे। वैसे खरीफ दलहन की प्रमुख फसल तुअर की बुआई चालू खरीफ में घटकर तैंतालीस लाख अठतीस हजार हेक्टेयर में तो उड़द की बुआई पैंतीस लाख इक्कीस हजार हेक्टेयर में हो पाई है, जबकि पिछले खरीफ सीजन की समान अवधि में इनकी बुआई छियालीस लाख चौहत्तर हजार हेक्टेयर में और जबकि उड़द की बुआई सैंतीस लाख दस हजार हेक्टेयर में हो चुकी थी। इसी तरह से मूंग की बुआई चालू खरीफ में घटकर बत्तीस लाख चालीस हजार हेक्टेयर में ही हुई है, जबकि पिछले खरीफ में इस समय तक इसकी बुआई तैंतीस लाख छियानवे हजार हेक्टेयर में हो चुकी थी। वहीं अगर अन्य दालों की बुआई की बात करें तो अन्य दालों की बुआई भी घटकर चौदह लाख सैंतीस हजार हेक्टेयर में हो पाई है, जो कि पिछले साल की समान अवधि के मुकाबले चौदह लाख चालीस हजार हेक्टेयर से कम है। वहीं अगर भाव की बात की जाए तो मुंबई पोर्ट पर आयातित चना तंजानिया का भाव तकरीबन छियालीस सौ पच्चीस रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। वहीं काबुली सुड़ान छः हज़ार रुपये के आसपास तो मसूर कनाडा का भाव पैंसठ सौ रुपये के आसपास देखने को मिला है, जबकि तुअर लेमन तिहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल और तुअर अफ्रीका सात हज़ार नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल और तुअर अरुषा पाँच हज़ार नौ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिल रहे हैं। यानी मामूली सी तेजी कुछ एक दालों में देखने को मिल रही है, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो दालों में अभी भी दबाव बनता हुआ दिखाई दे रहा है। Bureau report, market times TV.